हेलो एवरीवन, मैं Priyesh Pareek स्वागत करता हूं आप सभी का Mother's Education Hub के ऑनलाइन Current Affairs क्लासरूम में। हमारी क्लास स्पेसिफिकली SSC Mains के लिए चलाई जा रही है, तो जो स्टूडेंट्स SSC Mains के किसी भी एग्जाम में अपीयर होने वाले हैं वो इस क्लास को रेगुलर विजिट करें। आपको इसे डायरेक्टली और इनडायरेक्टली काफ़ी एडवांटेज भी होगा और अपना स्कोर भी आप इंक्रीज कर पाएंगे। चलिए, आज की डेट है 15 October. हमारा लेक्चर स्टार्ट करते हैं विद the few question जो आपसे लास्ट क्लास के अंदर पूछे गए थे। तो पहला सवाल उसमें था कि कवाल टाइगर रिजर्व किस स्टेट के अंदर लोकेटेड है? तो इसका राइट आंसर होगा वो तेलंगाना होगा। तेलंगाना का जो नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट है उसके अंदर स्थित है कवाल टाइगर रिजर्व। और ये डेक्कन का पठार है, डेक्कन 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 प्लेन डेक्कन पेनिनसुला है, उसका भी एक पार्ट, डेक्कन पेनिनसुला का पार्ट है, उस पर लाई करता है। और इसे इसके ये किसके किनारे स्थित है? So it is located on the banks of river Godavari. Godavari नदी के किनारे अवस्थित है ये कवाल टाइगर रिजर्व, राइट। और ये किस पर्वत श्रेणी के अंदर स्थित है? तो it lies in the Sahyadri mountain ranges. Sahyadri पर्वत श्रृंखला के अंदर ये अवस्थित है कवाल टाइगर रिजर्व, जो स्थित है कहाँ पर? तेलंगाना स्टेट के नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट के अंदर। अगला सवाल आपसे पूछा गया था, कैमूर टाइगर रिजर्व को किस स्टेट का दूसरा टाइगर रिजर्व डिक्लेयर किया गया है? इसका राइट आंसर होगा वो होगा स्टेट ऑफ बिहार। तो कैमूर टाइगर रिजर्व है ये लाई करता है बिहार स्टेट के अंदर, कैमूर जिला है वहीं पर इसको बनाया गया है कैमूर टाइगर रिजर्व। इससे पहले कौन सा था? इससे पहले बिहार स्टेट का एकमात्र नेशनल पार्क है वाल्मीकि टाइगर रिजर्व, जो टाइगर रिजर्व भी है और दूसरा नेशनल पार्क है, और उसके बाद दूसरा बना है कैमूर टाइगर रिजर्व जो कि स्थित है बिहार स्टेट के अंदर, राइट। अब होता क्या देखिए, इसमें बिहार स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा एक रिकमेंडेशन की जाती है या एक रिक्वेस्ट की जाती है सेंट्रल मिनिस्ट्री को, और उसके बाद जो है इसको कैमूर टाइगर रिजर्व को दर्जा मिलता है as the second tiger reserve of the state of Bihar. अब इससे पहले कौन सा था हमने पढ़ा है? वाल्मीकि टाइगर रिजर्व, जो कि बिहार स्टेट का एकमात्र नेशनल पार्क है। क्लियर? ऐसा क्यों हुआ है? क्योंकि जो वाल्मीकि टाइगर रिजर्व है इसका जो कुल एरिया है, कुल ज्योग्राफिकल एरिया है, इसमें टाइगर की पॉपुलेशन काफ़ी बढ़ चुकी है, तो इनको अब ट्रांसलोकेट के लोकेशन इनकी चेंज की जाएगी in the Kaimur tiger reserve. Clear? अगला सवाल आपसे पूछा गया था कि किस कंट्री के साथ भारत ने 400 मिलियन डॉलर का एक करेंसी स्वैप एग्रीमेंट साइन किया है, राइट। तो इसका राइट आंसर जो है वो है हमारा मालदीव्स। मालदीव मॉनेटरी अथॉरिटी, जिस प्रकार से भारत का RBI reserve bank of India एक central central monetary monetary authority है, उसी प्रकार से मालदीव का है मालदीवियन मॉनेटरी अथॉरिटी, राइट। इन दोनों के मध्य हुआ है MOU, memorandum of agreement under the SAARC currency swap framework for 2024 to 2027। यानी क्या होता है कि 2012 के अंदर सार्क कंट्रीज हैं, उनके लिए जो सार्क नेशंस हमारे आठ देश हैं, भारत, श्रीलंका, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश और मालदीव और अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इन सभी देशों के अंदर अगर किसी भी इकोनॉमी के अंदर अगर फॉरेन रिजर्व की जो फॉरेक्स रिजर्व हमारा डॉलर है उसकी मात्रा में कमी होती है तो किसी स्थिति को डील करने के लिए एक करेंसी स्वैप फ्रेमवर्क अडॉप्ट किया गया था इन दी ईयर ऑफ 2012, 2012 के अंदर। और उसी के तहत अभी रिसेंटली अमेंडमेंट हुआ है, तो हम आगे बात करेंगे। तो भारत और मालदीव ने भी आपके लिए काम की इतनी बात है कि भारत मालदीव ने 400 मिलियन यूएस डॉलर का एक करेंसी स्वैप एग्रीमेंट साइन किया है, राइट। ये रही आपके काम की बात। अब इसमें क्या होगा देखिए, इसमें जो है ना दो तरह की विंडो दी गई है। जो हमारा सार्क का करेंसी स्वैप फ्रेमवर्क एग्रीमेंट है, इसमें दो तरह की दो तरह की फैसिलिटीज़ हैं। पहला तो यूएस डॉलर के अंदर, ठीक है, और दूसरा है इंडियन करेंसी के अंदर। तो रिसेंटली अमेंडमेंट हुआ है जिसमें एक विंडो ओपन की गई है, वो है इंडियन रूपी की विंडो। तो भारत के द्वारा क्या होगा, मालदीव को in case of crisis of forex reserve declining, उस समय क्या होगा, 400 मिलियन यूएस डॉलर की हेल्प की जाएगी as per the dollar, US dollar और यूरो स्वैप विंडो, और 30 बिलियन भारतीय रुपया दिया जाएगा under the Indian rupee window. दो तरह की विंडो आप समझ चुके हैं। और जो हमारा ये करेंसी स्वैप एग्रीमेंट है कब तक एलिजिबल होगा, it will be applicable till the June 18 2027। हमने पढ़ा था करेंसी स्वैप एग्रीमेंट सार्क का, ये 2024 से लेकर 2027 तक एप्लीकेबल होगा और डेट होगी जून 18 2027। अगर हम बात करें सार्क की, तो SAARC currency swap agreement swap SAARC currency swap framework है, इसकी स्थापना होती है इन द ईयर 2012 2012 के अंदर। इसका ऑब्जेक्टिव क्या था कि जो भी हमारे सार्क कंट्रीज हैं उनमें अगर किसी देश के साथ फॉरेन करेंसी का एक्सचेंज अगर डिक्लाइन होता है और उनके जो ट्रेड बैलेंस है, यानी बैलेंस ऑफ पेमेंट का issue crisis, balance of payment issue crisis, balance of payment का इशू क्रिएट होता है, उस केस के अंदर क्या होगा, फॉरेन करेंसी प्रोवाइड की जाएगी बाय दी मेंबर कंट्रीज। और इसी के तहत भारत ने मालदीव को हेल्प करने का एक प्रॉमिस किया है। अब इसमें क्या होगा देखिए, जो करेंसी सार्क का करेंसी स्वैप फ्रेमवर्क है, इसके तहत भारत को दो बिलियन यूएस डॉलर का एक फॉरेक्स जो हमारा डॉलर है उसे एक कॉर्पस है, फंड है, उसको हमें रिजर्व रखना पड़ता है for the allocation of fund to the member countries of SAARC. वही हम बात करें इंडियन रूपी की, तो भारतीय रुपया 250 बिलियन भारतीय रुपया हम इसके अंदर एक कॉर्पस या फंड बना के रखते हैं for the allocation in crisis of the SAARC member countries, right. एक सवाल आपसे पूछा गया था कि हाल ही में आरबीआई के द्वारा यूपीआई 123 और यूपीआई लाइट, इन दोनों की कुछ लिमिट्स जो हैं वो इंक्रीज की गई हैं। आपसे आपको बताना था कि कितनी लिमिट हो चुकी हैं। तो देखिए यूपीआई 123 है, इसको लॉन्च किया गया था इन दी ईयर 2022 और स्पेसिफिकली था मार्च 2022। इसका ऑब्जेक्टिव क्या था, भारत के अंदर जो भी फीचर फ़ोन यूजर्स हैं, जिनके पास कीपैड फ़ोन है, उनके पास इंटरनेट फैसिलिटी नहीं है, अगर वो अपना ऑनलाइन ट्रांजेक्शन ट्रांजेक्शन करना चाहते हैं तो किस प्रकार करें, तो ये फैसिलिटी ये फैसिलिटी मिलती है हमें यूपीआई 123 के द्वारा। अब इसमें क्या होता है, अब तक ये था कि पाँच हज़ार रुपये तक का एक ट्रांजैक्शन लिमिट थी एक ट्रांजैक्शन के ऊपर, मतलब एक बार में एक व्यक्ति यूपीआई वन टू थ्री का यूज़ करते हुए, ऐप का यूज़ करते हुए एक बार में सिर्फ पाँच हज़ार रुपये का ट्रांजैक्शन कर सकता था, उसे बढ़ाकर कर दिया है दस हज़ार रुपये तक का, राइट। और अब इसमें एक फैसिलिटी और की गई है, वो यूपीआई लाइट के अंदर है। अगर हम बात करें ये सिस्टम कैसे वर्क करता है, तो बेसिकली होता क्या है कि अपना जो फीचर फ़ोन होता है, कीपैड फ़ोन, उसमें एक नंबर डायल करना होता है स्टार डबल नाइन हैश। इसके बाद जो हमारा बैंक है उसे फाइंड करना होता है, उसको सेलेक्ट किया, उसके बाद डेबिट कार्ड की डिटेल्स फिल करनी होती है और एक हमें यूपीआई पिन जनरेट करना होता है। अब इससे क्या होगा, यूपीआई पिन बना दिया, उसके बाद से जो भी आप करना चाहें पेमेंट का ट्रांसफ़र वो ईजिली आप कर पाएंगे विदाउट दी इंटरनेट एक्सेस। बिना इंटरनेट के भी ग्रामीण इलाकों के अंदर जहाँ पर इंटरनेट की फैसिलिटी अच्छी नहीं है वहाँ पर ही सेवाएं देने का काम करता है फीचर फ़ोन। इवन जो व्यक्ति इंटरनेट में इतना बिलीव नहीं करते हैं, जिनको थोड़ी इनसिक्योरिटी फील होती है, वो इस फीचर का काफ़ी यूज़ करते हैं। अच्छा, दूसरा टर्म था इसके अंदर यूपीआई लाइट, ठीक है। यूपीआई लाइट की एक वॉलेट भी है और एक हमारा पेमेंट ट्रांसफ़र फैसिलिटी भी प्रोवाइड करता है। अब इसमें होता क्या है, देखिए यूपी जिस प्रकार से फ़ोन पे और जो पेटीएम था उस पर क्या था, वॉलेट की फैसिलिटी थी, मतलब आप उसमें कुछ टाइम के लिए, टेम्परेरी टाइम के लिए कुछ पैसा आप स्टॉक कर सकते हैं और जब चाहें उसको यूज़ भी कर पाएँ। तो यूपीआई लाइट के अंदर फैसिलिटी थी कि वॉलेट के अंदर एक बार में एक पर्सन दो हज़ार रुपये ही अपना सेव कर सकता था, ठीक है। उसे बड़ा कर दिया है पाँच हज़ार रुपये। और यूपीआई लाइट का यूज़ करते हुए अगर कोई व्यक्ति ट्रांजेक्शन करता है तो उसकी अपर लिमिट थी पहले पाँच सौ रुपये, उसे कर दिया है बढ़ाकर एक हज़ार रुपये। यानी यूपीआई लाइट का वॉलेट है उसकी तो लिमिट कर दी पाँच हज़ार रुपये और एक ट्रांजेक्शन में maximum number of one thousand rupees का ट्रांसफ़र हो सकता है under the UPI lite mechanism. और यूपीआई वन टू थ्री की बात करें तो उसमें हमने बात की है एक बार में दस हज़ार रुपये तक का ट्रांजेक्शन किया जा सकता है। क्लियर। अब आज के लिए कुछ दो तीन सवाल आपके लिए। पहला सवाल है, आप बताइएगा कि भारत ल्यूपेक्स मिशन, ल्यूपेक्स मिशन किस कंट्री के साथ मिलकर लॉन्च करने वाला है? ये होगा लूनार के लिए, ये भारत का लूनार पोलर एक्सप्लोरेशन मिशन है विद विच कंट्री, यानी भारत जो है किस देश के द्वारा, इसके देश के साथ मिलकर ये लूपेक्स मिशन लॉन्च करेगा विद कंट्री। क्लियर। अगला सवाल आपके लिए है कि World student day कब सेलिब्रेट किया जाता है? वर्ल्ड स्टूडेंट डे ये हम किस दिन मनाते हैं? देखिए शुरुआत होती है वर्ष 2010 के अंदर ऑन, और ये किसकी याद में मनाते हैं? हम भारत के पूर्व राष्ट्रपति थे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी, उनकी याद के अंदर मनाते हैं वर्ल्ड स्टूडेंट डे। आपको बताना है कि ये किस दिन सेलिब्रेट किया जाता है। तीसरा क्वेश्चन आपके लिए, एक government e market place portal है जैम पोर्टल, जैम पोर्टल के सीईओ कौन अपॉइंट किए गए हैं? हाल ही में इनके नियुक्ति हुई है चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के तौर पे। तो आपको बताना है जैम पोर्टल जो government e market government e market place portal है, प्लेटफॉर्म है, वहाँ पर उसकी सीईओ की नियुक्ति किसकी, एज ए सीईओ कौन अपॉइंट किए गए हैं, और वर्ल्ड स्टूडेंट डे हम कब मनाते हैं। और तीसरा क्वेश्चन है लूपेक्स जो हमारा लूनार पोलर एक्सप्लोरेशन मिशन है भारत का, किस देश के साथ मिलकर हम लॉन्च करने वाले हैं और कब ये लॉन्च किया जाएगा। ठीक है, चलिए हमारा लेक्चर स्टार्ट करते हैं विद द फर्स्ट क्वेश्चन जो आपके लिए आज पहला क्वेश्चन है, the average monthly income of the rural household has grown by what percentage according to the all India rural financial inclusion survey by the bank NABARD. यानी नाबार्ड द्वारा जारी दूसरा अखिल भारतीय ग्रामीण वित्तीय समावेशन सर्वेक्षण के अनुसार ग्रामीण परिवारों की औसत मासिक आय में कितनी बढ़ोतरी हुई है? तो चार ऑप्शन आपके सामने, पहला है 57.9%, 57.5, 57.6 और 56.6%। तो राइट आंसर होगा 57.6%। और ऐसा आरबीआई का मानना है कि भारत में 2016 से लेकर 2021-22 तक जो रूरल हाउस होल्ड है, ग्रामीण परिवार है, उनकी एवरेज मंथली इनकम में 57.6% की बढ़ोतरी हुई है। और ये कितनी हो जाती है सैलरी इस समय होती है बारह हज़ार छः सौ अट्ठानवे रुपये per month in the year 2021-22। एक फिगर ये काम का है। अब इसमें दूसरा फैक्ट आता है कि जो हमारे एग्रीकल्चरल हाउस होल्ड यानी ऐसे परिवार जो कृषि पर डिपेंडेंट है, उनका मेन इनकम सोर्स क्या था? कल्टीवेशन, यानी जो फसल है वही उनका मेन सोर्स था। सेकंड था उसका, और it makes up the one third of the their monthly earnings, यानी सबसे बड़ा सोर्स है एग्रीकल्चर ही उनका, और उससे मंथली इनकम का वन थर्ड सोर्स इनकम जनरेट करते हैं। क्लियर। अगला फैक्ट आपके लिए काम का है कि एवरेज मंथली एक्सपेंडिचर यानी वार्षिक सॉरी प्रति माह औसत खर्चा कितना होता है, तो वो बढ़ जाता है, वो होता है लगभग ग्यारह हज़ार दो सौ बासठ रुपये, eleven thousand two hundred sixty two rupees in the year twenty twenty one twenty two. ठीक है, अगर हम बात करें ऐसे परिवार जो कि कृषि पर कृषि पर डिपेंडेंट है, यानी एग्रीकल्चरल हाउस होल्ड्स हैं, they demonstrated both higher income and expenditure levels than the non agricultural household, यानी ऐसे परिवार जिनका कृषि से कृषि के अंदर कृषि कृषि पर आधारित नहीं है, वो डिपेंडेंट नहीं है, और ऐसे परिवार जो कृषि पर ही पूरी तरह से डिपेंडेंट है, तो उन परिवारों में देखा गया है कि उनकी इनकम भी ज़्यादा है और एक्सपेंडिचर भी ज़्यादा है as compare to the non agricultural household. Clear.
ये फैक्ट काम के लिए आप, आपके लिए काम का है। अगला एक फैक्ट निकल के आता है इसमें कि एवरेज फाइनेंशियल सेविंग यानी औसत वित्तीय बचत कितनी कर पाता है परिवार। तो देखिए लगभग तेरह हज़ार दो सौ नौ रुपये की बचत वार्षिक रूप से की जाती है बाय the rural house holds. और ऐसा मान ऐसा कुछ लोगों ने रिपोर्ट किया, लगभग 66% हाउस होल्ड ने रिपोर्ट किया है कि हाँ उन्होंने जो फाइनेंशियल सेविंग्स है वो उनकी बढ़ी है। मतलब कहीं ना कहीं जो एग्रीकल्चर प्रोडक्शन है वो भी इंक्रीज हो रहा है, उसे उसके चलते उनकी सेविंग्स भी इंकरेज हो रही है। एक फैक्ट निकल के आता है किसान क्रेडिट कार्ड का, केसीसी का। जो किसान क्रेडिट कार्ड है ये एक फाइनेंशियल टूल है which provides financial inclusion to the rural households which are involved in the agricultural sector as well as the allied sector, which has shown a growth in coverage। यानी जो किसान क्रेडिट कार्ड के द्वारा लोन मिलता है किसानों को उसका भी कवरेज बढ़ा है। कितना बढ़ा है? तो लगभग 44% जो फैमिलीज हैं, एग्रीकल्चर हाउस होल्ड्स हैं, उन्होंने माना है कि उनके पास जो है एक वैलिड किसान क्रेडिट कार्ड है। यानी कुल जो एग्रीकल्चर हाउस होल्ड्स हैं उसमें से 44% फैमिली ऐसी हैं जो कि केसीसी का यूज़ करती हैं for the agriculture loan from the financial institutions for their crop, right. अगला फैक्ट आता है कि percentage of households with at least one member covered under the any insurance, यानी जो भी बीमा योजनाएं होती हैं सरकार की अलग अलग, उसमें से कितने परिवार ऐसे हैं जिन्होंने माना है कि उन्होंने उनके फैमिली से कोई ना कोई व्यक्ति इंश्योर्ड भी है, यानी उसका इंश्योरेंस हुआ है। तो लगभग ये परसेंटेज है 80.3%। देखिए ये फिगर्स इसलिए काम के हैं, जो भी स्टूडेंट्स बैंक के बैंक के एग्जाम में अगर अपीयर होते हैं मेंस, उनके लिए भी एडवांटेजेस रहेगा और SSC वालों के लिए एडवांटेज इसलिए रहेगा बिकॉज ये बिल्कुल फिगर्स हैं और आपसे पूछे जाने की संभावना बनेगी, बिकॉज ये नाबार्ड के द्वारा सर्वे हुआ है तो ये रिपोर्ट हमारे लिए काम की है। क्लियर। और अगर हम एग्जैक्टली बात करें तो लगभग 4 आउट ऑफ एवरी 5 हाउस होल्ड्स हैं उनमें से एक मेंबर जो उनका इंश्योर्ड है, यानी हर पाँच में से चार परिवार ऐसे हैं जिनके कोई ना कोई फैमिली मेम्बर ऐसे हैं जिन्होंने इंश्योरेंस स्कीम को अवेल किया हुआ है। क्लियर। अब हम बात करें पेंशन की। पेंशन मतलब चाहे वो ओल्ड एज पेंशन हो, डिसेबिलिटी की पेंशन हो, फैमिली पेंशन हो, रिटायरमेंट पेंशन हो, किसी प्रकार की पेंशन हो सकती है। तो ऐसा पाया गया है कि इसमें भी बढ़ोतरी हुई है। ये कितना हो चुका है, 23.5% रूरल हाउस होल्ड्स हैं वो किसी न किसी प्रकार से डायरेक्टली पेंशन स्कीम का बेनिफिट अवेल कर रहे हैं। और 54% फैमिलीज ऐसी हैं जिनके परिवार में 60 साल से अधिक यानी 60 ईयर्स से अधिक जो पर्सन है वो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट पेंशन का एडवांटेज ले रहे हैं। तो ये डेटा आपके लिए काम का है। अगर हम बात करें नाबार्ड की, तो नाबार्ड का ध्यान रखिएगा आप, नाबार्ड की स्थापना होती है in the year 1982 on the recommendation of B Sivaraman committee, right. और नाबार्ड के वर्तमान में चेयरमैन कौन है ये आप बताइएगा, हम कई बार पढ़ चुके हैं तो ये आपको पता भी होना चाहिए।
अगर हम बात करें फाइनेंशियल लिटरेसी की, वित्तीय साक्षरता की, वित्तीय साक्षरता क्या होती है? Means a person who knows very well about the financial services being provided by the private as well as the government service, government companies, वही होती है हमारी फाइनेंशियल लिटरेसी की। उसको पता होना चाहिए कि कितनी सेवाएं सरकार सरकार के द्वारा दी जा रही हैं और उसको कितना अकाउंट कितना अकाउंट ओपन कर पाएँ। तो लगभग 51.33%, 51.30% है 2021-22 में हमारा इंक्रीज हुआ है कि इतने लोग जो हैं फाइनेंशियल लिटरेसी को अवेल करते हैं, फाइनेंशियल लिटरेसी आती है। क्लियर? अच्छा, एक हम बात करते हैं आउटस्टैंडिंग डेट की, यानी कितना उधार है, कितना ऋण है। तो लगभग 52% हाउस हाउस होल्ड ने माना है कि उन पर देनदारियां हैं, फाइनेंशियल डेट है किसी न किसी फाइनेंशियल अथॉरिटी का, चाहे वो बैंक हो या माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन हो। अच्छा, अगला सवाल आपके लिए, by which of one by which one of the following act was the Governor General of Bengal designated as the Governor General of India? यानी निम्नलिखित में से किस अधिनियम के द्वारा बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल नामित किया गया था? ये सवाल आपके लिए पॉलिटी से भी और हिस्ट्री से भी आता है, ये स्टैटिक पार्ट में भी आता है, तो ये आपसे पूछा गया है, इसको आप अच्छे से सॉल्व करने का प्रयास करिएगा। इसका राइट आंसर जो होगा वो होगा चार्टर एक्ट ऑफ 1833। देखिए होता क्या है, जब भारत ब्रिटिश ब्रिटेन के अधीन था उस समय अलग अलग एक्ट लाए गए थे, और जिस जैसे कि आप देख सकते हैं regulating act of 1773, Pitt's India act 1784, charter act of 1793 और चार्टर एक्ट ऑफ 1813, 1813 का भी था, 1833 का आता है, फिर 1853 का आएगा, फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का 1858 आएगा, फिर 1861 आएगा। अलग अलग कानून पास इसलिए किए गए थे, एक्ट इसलिए लाए गए थे ताकि वो अच्छे से भारत को गवर्न कर पाएँ अकॉर्डिंग टू their philosophy. अगर हम बात करें 1833 के चार्टर एक्ट की, तो उस समय भारत के गवर्नर जनरल नहीं हुआ करते थे, उस समय थे गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, और उन्हें बनाया गया था गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया। और ऐसे व्यक्ति कौन थे? ये थे हमारे लॉर्ड विलियम बेंटिक, राइट। इसका मतलब क्या हुआ, जो मद्रास और बॉम्बे प्रेसिडेंसीज हैं उनकी लेजिस्लेटिव पावर को डिक्रीज या डिग्रेड कर दिया गया, उनको छीन लिया गया था। मद्रास और बॉम्बे बॉम्बे प्रेसिडेंसी की लेजिस्लेटिव पावर को छीन लिया गया था। इसका मतलब है it began the process of centralisation in the legislative matters of India. यानी भारत में प्रशासन के केंद्रीकरण का शुरुआत कहाँ से होती है? चार्टर एक्ट ऑफ 1833। और ये कहाँ लास्ट करेगा ये आप देखेगा। अब इसमें एक फैक्ट काम का और है कि अब तक जो एक्ट पास किए गए थे 1833 से पहले उन्हें कहा गया रेगुलेशन, रेगुलेटिंग यानी विनियमन कहा गया। लेकिन इस एक्ट के जैसे ही चार्टर एक्ट 1833 का पास होता है इसे बोलते हैं अधिनियम कहा जाता है। यहाँ से आगे जितने भी एक्ट पास होंगे उन्हें अधिनियम कहा जाएगा। उससे पहले कौन से थे? रेगुलेशन यानी विनियमन थे। अब इसमें मेजर प्रोविजन क्या है इसके अंदर, तो देखिए इसमें होता है कि ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत के अंदर व्यापार करने का एक मोनोपोली थी। Means the act abolish the monopoly of trading of East India Company in Indian market. यानी भारत के भारतीय बाजार में ईस्ट इंडिया कंपनी का वाणिज्यिक जो आ, वाणिज्यिक अधिकार था, मोनोपोली थी, एक अधिकार था, उसको समाप्त कर दिया। मतलब क्या हुआ, एक प्रकार से पहले East India Company commercial entity थी, उसे बदल कर कर दिया गया एज एन एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी, यानी वाणिज्यिक शाखा से वाणिज्यिक निकाय था उसे हमने कन्वर्ट कर, अंग्रेजों ने कन्वर्ट कर दिया इन दी प्रशासनिक निकाय। क्लियर। इसी के साथ बनता है लॉर्ड मैकॉले की अध्यक्षता में एक भारत का पहला इंडियन लॉ कमीशन, भारत का पहला विधि आयोग बनता है under the chairmanship of Lord Macaulay to codify all the laws in Indian subcontinent, specifically in India, right. Next आता है कि इसमें एक प्रावधान किया गया कि बिना किसी रेशियल, बिना किसी रेशियल यानी नस्लीय, रिलीजियस, धार्मिक और किसी भी कास्ट डिस्क्रिमिनेशन के आधार पर इनको आधार बनाए बिना भारतीयों को इंक्लूड किया जाएगा इन दी सिविल सर्विसेज। मतलब ऐसे पहल शुरू की गई थी कि भारतीयों को गवर्नमेंट सर्विस यानी सरकारी सेवाओं के अंदर नियुक्ति करने के प्रावधान किए जाएंगे on the basis of their merit in examination. जिस प्रकार से अभी होता है सेम प्रोसेस था। अब इस समय क्या होता है देखिए कि गवर्नर जनरल इन काउंसिल थी, गवर्नर जनरल इन काउंसिल के पास सारे अधिकार दे दिए गए ऑफ द लेजिस्लेटिव पावर्स, यानी जिस प्रकार से भारत में संसद है, राज्य की विधानसभाएं हैं, उनके पास क्या अधिकार है, अलग अलग कानून पास करें। सेम पावर किसको दी गई, गवर्नर जनरल इन काउंसिल को। और इस समय क्या होता है, गवर्नर जनरल जो गवर्नमेंट है उसे कहा गया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और काउंसिल को बोला गया इंडिया काउंसिल। ये आपके लिए काम की बात है from the charter act of 1833। मतलब क्या है, दो तीन फैक्ट काम के हैं। पहला तो है कि गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल को बना दिया, बना दिया गया as the governor general of India. साथ ही साथ लॉर्ड विलियम बेंटिंक पहले ऐसे व्यक्ति थे जिन्हें बनाया गया था भारत का गवर्नर जनरल। तीसरा फैक्ट है कि, अ, ईस्ट इंडिया कंपनी जो कि पहले कमर्शियल एंटिटी थी उसे कन्वर्ट कर दिया गया इन दी एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी। एक है कि ईस्ट इंडिया कंपनी का जो ट्रेड मोनोपोली था, ट्रेड मोनोपोली थी इन इंडियन मार्केट, उसको भी अबॉलिश कर दिया गया। ये सारी काम की बात है। अगला सवाल आपके लिए, recently which central public sector enterprise has been granted the fourteenth Maharatna status. देखिए होता क्या है, भारत में सेंट्रल पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग यानी सीपीएसई या सीपीएसयू कुछ भी कह लीजिए आप, ये कुल तीन कैटेगरीज में होते हैं। पहला तो महारत्न कैटेगरी है, दूसरा नवरत्न कैटेगरी है और तीसरा है मिनी रत्न कैटेगरी। मिनी रत्न वन और मिनी रत्न टू, दो प्रकार की अलग अलग कैटेगरीज में मिलती है मिनी रत्न कैटेगरी के अंदर। तो मतलब ये है कि अगर मिनी रत्न कंपनी है तो वो बन सकती है नवरत्न कंपनी, और जो नवरत्न कंपनी का स्टेटस किसी कंपनी के पास है वो आगे चल के बनेगी महारत्न कंपनी। इस प्रकार से ये अपग्रेड होती है नव, मिनी, महा, मिनी रत्न से नवरत्न और नवरत्न से महारत्न। तो हाल ही में क्या हुआ है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा अप्रूवल दिया गया है एक पीएसयू को as the fourteenth Maharatna company of India. आपको बताना कौन सी कंपनी इसमें से है। तो पहला ऑप्शन है स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया, दूसरा है Rural electrification corporation of India, third है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, फोर्थ है पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन। तो देखिए राइट आंसर जो होगा वो होगा हमारा option C which is Hindustan Aeronautics Limited. अगर हम कंटेक्स्ट की बात करें तो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड है, भारत का एक डिफेंस पीएसयू है और इसकी स्थापना होती है बॉम्बे के बेंगलोर के अंदर in the year 1940 by the Walchand Hirachand. देखिए क्या होता है, भारत में एयरक्राफ्ट बनाने के लिए फैसिलिटीज नहीं थी, तो उस समय बेंगलोर के अंदर हीराचंद वालचंद जी के द्वारा, वालचंद हीराचंद जी के द्वारा एक कंपनी बनाई जाती है as the Hindustan Aircraft Limited, H A L. Clear. Date क्या थी? 23 दिसंबर 1940। लेकिन क्या होता है आगे चलकर 1941 के अंदर भारत सरकार गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसमें शेयर होल्डिंग करती है और 1942 के अंदर इसका पूरा कंट्रोल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर में आ जाता है अगले दो वर्ष के अंदर, क्योंकि कहीं ना कहीं हमारा एक क्रिटिकल सेक्टर है फॉर द डिफेंस और सिक्योरिटी ऑफ अ कंट्री, तो इसमें भारत सरकार के द्वारा पूरा स्टे कर लिया गया इन द ईयर 1942, राइट। और ये बना भारत का चौदहवां सेंट्रल पीएससी या सेंट्रल पीएसयू जिसे मिला है स्टेटस ऑफ महारत्ना कंपनी। ये हमने सारी बात कर ली है। अगर हम बात करें नवरत्न स्कीम की, मतलब क्या होता है कि देखिए सरकार को पता है अगर हमें हमारा हमारी कंपनीज की ग्रोथ करनी है और उनका अगर इंटरनेशनल मार्केट में रीच बढ़ाना है तो हमें क्या होगा, उनको बूस्ट करना होगा, प्रमोट करना होगा by kind of various incentives. और इसी के लिए 1997 के अंदर क्या होता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक नवरत्न स्कीम लॉन्च की जिसमें मतलब ऐसे कुछ क्राइटेरिया थे, अगर वो क्राइटेरिया कोई कंपनी, कोई डिफेंस, कोई भी हमारा पीएसयू फुलफिल करता है तो उसे दर्जा मिलेगा। अब जैसे ही किसी कंपनी को नवरत्न का या महारत्न का स्टेटस मिलता है तो कुछ ना कुछ ऑटोनॉमी मिल जाती है in the case in the in terms of management as well their as well as their operations in domestic as well as the international markets. तो इसका एडवांटेज होता है कंपनी को कुछ इंडिपेंडेंट पावर मिल जाती है मैनेजमेंट के अंदर, प्रबंधन के अंदर और उनके ऑपरेशन संचालन के अंदर। क्लियर। और सेम चीज़ निकल कर आती है 2010 के अंदर जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया महारत्ना कैटेगरी स्टेटस, मतलब मिनी रत्न से बड़ा है नवरत्न और उससे बड़ा है महारत्न कैटेगरी। इस श्रेणी में आने वाली कंपनियों को कुछ लाभ भी हैं, कुछ क्राइटेरियाज भी हैं जो हम देखने वाले हैं। पहले हम देखते हैं वो लिस्ट कि कौन कौन सी कंपनीज अब तक ऐसी हैं जिनको महारत्न स्टेटस मिला है। तो कुल फोर्टीन कंपनीज हैं, चौदह कंपनी है, तेरह हम पढ़ चुके हैं, चौदह आपने आज पढ़ी है। हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड पहली कंपनी थी Bharat heavy electronics electricals limited, BHEL जिसे हम कहते हैं। सेकंड था Bharat petroleum corporation limited BPCL, तीसरा coal India limited, fourth GAIL India limited, gas authority of India limited, fifth Hindustan petroleum corporation limited, six था Indian oil corporation limited IOCL, seventh NTPC, eighth oil and natural gas corporation और नाइन्थ है पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन, दसवां है power grid corporation of India limited, eleventh है steel authority of India SAIL, twelfth है rural electrification corporation of India limited और थर्टींथ ऑयल इंडिया, फोर्टीन हमारा हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। जो हमारी एच एल है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, स्थापना 1940 के अंदर होती है। 1942 के अंदर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पूरा अक्वायर करती है स्टेक इसके अंदर। और हमारा डिफेंस सेक्टर के अंदर जिस प्रकार से आप जानते हो कि लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस है, ध्रुव है और जो कुछ बाहरी विदेशी कंपनियां हैं जिसमें कि एयरबस है, रॉल्स रॉयस है, बोइंग्स है, इनके साथ भी एच एल का अलग अलग एम ओ यू और इंटीग्रेशन है, अलग अलग इक्विपमेंट डिज़ाइन करने का। तो कहीं ना कहीं ये भारत के स्टेचर को भी एक शोकेस कर दी है। अच्छा, अब क्या आधार है कि किसी कंपनी को महारत्न का स्टेटस दिया जाए जिससे कि वो अपने फ्यूचर ग्रोथ को इंश्योर कर पाएँ। तो पहली बात, उस कंपनी के पास क्या हो, नवरत्न कंपनी का स्टेटस, राइट। दूसरा है कि सेबी के स्टॉक मार्केट में कंपनी लिस्ट होना जरूरी है under the SEBI regulations of the Securities and Exchange Board of India, right. दो दो तो दो हज़ार दो क्राइटेरिया ही हैं। तीसरा है फाइनेंशियल परफॉर्मेंस, यानी उसका वित्तीय परफॉर्मेंस कैसा है। तो पहला है कि तीन टर्म है, एनुअल टर्नओवर है, एक हमारा एनुअल नेटवर्थ है और तीसरा है एनुअल नेट प्रॉफिट। इसमें क्या है कि दो टर्म चलेगी, एक तो चलेगी आपकी पिछले तीन वर्ष का, तीन वर्ष का औसत वार्षिक कारोबार या व्यापार कितना हो, ये होना चाहिए पच्चीस हज़ार करोड़ या उससे अधिक। कितना होना चाहिए, एनुअल टर्नओवर हो पच्चीस हज़ार करोड़ से अधिक। एनुअल नेटवर्थ हो ऑफ लास्ट थ्री इयर्स वो होनी चाहिए पंद्रह हज़ार करोड़ से अधिक। और तीसरा है एवरेज एनुअल नेट प्रॉफिट, ये होना चाहिए पाँच हज़ार करोड़ से अधिक for the last three years. यानी तीन हज़ार तीन बेस है। पहला तो एवरेज नेट प्रॉफिट है, दूसरा एवरेज नेट असेट्स या नेट वर्थ हम कह सकते हैं, और तीसरा है एवरेज एनुअल टर्नओवर। तीन कैटेगरीज हैं। और पिछले तीन वर्ष में अगर पाँच हज़ार करोड़ से अधिक का नेट प्रॉफिट है तो वो कंपनी योग्य मानी जाएगी। दूसरा है उसका नेटवर्थ कितना हो पिछले तीन वर्ष में एवरेज हो पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए। और तीसरा क्राइटेरिया है कि पिछले पास्ट थ्री इयर्स के अंदर उसका एवरेज नेट एनुअल टर्नओवर हो, कारोबार हो पच्चीस हज़ार करोड़ का। ये तो हो गए हमारे फाइनेंशियल परफॉर्मेंस, राइट, ये होना चाहिए। एक अगला पैरामीटर है हमारा चौथा, जो है ग्लोबल प्रेजेंस, यानी भारत के अलावा किसी और देश के अंदर भी कंपनी का अलग कोई इंफ्रास्ट्रक्चर सेटअप भी हो, किसी और कंपनी के साथ भी टाइप हो और वहाँ पे उनकी कोलैब के कोलैब की प्रेजेंस भी रहे। एडवांटेज क्या होगा, देखिए ये हम बात कर रहे हैं कि कंपनी को स्टेटस का इस महारत्न स्टेटस मिला है, इसका एडवांटेज क्या होगा? इसका एडवांटेज होगा कि ऑपरेशनल और मैनेज फाइनेंशियल मैनेजमेंट में कंपनी के जो बोर्ड बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं उनको ऑटोनॉमी ऑटोनॉमी मिल जाती है। इसका मतलब ये है कि वो अपनी कुल नेटवर्थ का कुल नेटवर्थ का लगभग पाँच हज़ार करोड़ या फिफ्टीन परसेंट इतना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं विदाउट दी गवर्नमेंट अप्रूवल, यानी भारत सरकार की अनुमति के बिना वो अपनी कुल नेटवर्थ का पंद्रह परसेंट या up to five thousand crore rupees invest कर सकते हैं किसी भी गवर्नमेंट किसी भी प्रोजेक्ट के अंदर, राइट। एक एडवांटेज मिलता है कि वो कंपनी जो महारत्न कंपनी है वो चाहे तो किसी और कंपनी के साथ मर्जर कर सकती है, किसी कंपनी को अक्वायर कर सकती है, अपने शेयर सेल और परचेज कर सकती है domestically as well as the international market के अंदर, यानी भारत में, देश में घरेलू मार्केट में और अंतर्राष्ट्रीय बाजार के अंदर भी किसी कंपनी के साथ वो टाई अप कर सकती है। अगला सवाल है, which of the sanctuaries given below form a part of Gir protected areas, यानी गिर संरक्षित क्षेत्र में कौन कौन से वन्यजीव अभ्यारण्य हैं, कौन कौन से क्षेत्र हैं वो सम्मिलित हैं। ये सवाल आपसे इसलिए पूछा गया है कि रिसेंटली क्या हुआ है कि कुछ वर्ष पहले लगभग 2015 के अंदर।
गिर प्रोटेक्टेड एरिया के आसपास इको सेंसिटिव जोन है उसका दायरा बढ़ा के बढ़ाया गया था और उसको हाल ही में कम किया गया due to the infrastructure constraints. तो ये न्यूज़ में रहा है। तो पहला ऑप्शन है गिर वन्यजीव अभयारण्य, गिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी दूसरा है, पनिया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी थर्ड है, मिटियाला मिटियाला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी फोर्थ है, Nal Sarovar bird wild life sanctuary. तो राइट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन डी, क्योंकि ये इसका हिस्सा नहीं है। जो तीनों हैं ऊपर गिर, पानिया और मिर्तियाला, ये वन्य जीव अभयारण्य इसके अभिन्न अंग है। तो कंटेक्स्ट की बात करें तो ministry of environment forest climate change के द्वारा 2015 के अंदर एक नोटिफिकेशन जारी हुआ था गजट, जिसमें कहा गया कि गिर फॉरेस्ट के अराउंड लगभग 3328 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया डिक्लेयर किया जाएगा as the eco sensitive zone. देखिए इको सेंसिटिव जोन क्या होता है, एक बफर एरिया होता है जो कि किसी भी प्रोटेक्टेड एरिया होता है, जैसे हमारे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, टाइगर रिजर्व, नेशनल पार्क है, इनकी और हमारा जो कॉमन पार्ट ऑफ कंट्री का उसके बदले बफर का काम करता है। मतलब कि अगर मान लीजिए कोई वाइल्ड लाइफ है, वन्य जीव है, अगर वो इस एरिया से बाहरी एरिया में आता है तो उसको कहीं ना कहीं सिक्योरिटी इंश्योर कर पाए, उसकी प्रोटेक्शन की, कंजर्वेशन की, ठीक है। लेकिन अब क्या होता है 2024 के अंदर, सितंबर 2024 के अंदर जिसका स्कोप है, मतलब जो हमारा ई एस जेड है, इको सेंसिटिव जोन है, इसको कम करने की बात यही है अप टू 2061 स्क्वायर किलोमीटर। ये हमारे लिए फिगर काम करनी, हमारे लिए कंटेक्स्ट काम करनी, हम क्यों पढ़ रहे हैं न्यूज़, ठीक है। अगर हम बात करें कि ऐसा क्यों किया गया है, तो जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के ऑफिसर्स हैं उनका स्टेटमेंट है कि जो लोग इस एरिया के अराउंड रहते हैं उनके पास बेसिक अमेनिटीज, बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर की अवेलेबिलिटी भी नहीं है, तो उसको इंश्योर करना, और कुछ एक्टिविटीज़ ऐसी होती हैं जो कि ई एस जेड के अंदर प्रोहिबिटेड है, उनको भी हम रेगुलेट या कंट्रोल कर पाएँ, ऐसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का कहना है। अगर हम बात करें ई एस जेड यानी इको सेंसिटिव जोन की, ये क्या होते हैं? So these are the buffer zones around the protected area such as national park, wildlife sanctuary and tiger reserve, which provide a safe transition zone. यानी जो आप सभी जानते हैं वाइल्ड लाइफ क्या होती है, वन्य जीव क्या होते हैं, हमारे एक एरिया से दूसरे एरिया में मूव करते हैं, तो उनको सेफली मूवमेंट मिल पाए इसलिए हम करते हैं इको सेंसिटिव जोन। और इस एरिया में बहुत सारी ह्यूमन एक्टिविटीज यानी एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटीज जो हैं वो पूरी तरह से प्रोहिबिटेड रहती हैं, जिससे कि हम इनकी सिक्योरिटी इंश्योर कर पाएँ। तो these can act as the shock absorber for the wildlife in protected areas when they move from the one part of the forest to the other part. अब इसमें क्या होता है, कौन कौन सी एक्टिविटीज़ नहीं होती है, किसी प्रकार की कॉमर्शियल एक्टिविटी नहीं होगी इसके अंदर, लाइक कॉमर्शियल माइनिंग होगी, स्टोन क्वेरिंग होगी, लार्ज हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट हो गए, या ब्रिक क्लिन्स हो गई यानी भट्टियाँ होती हैं, ईंटों की भट्टियाँ होती है, वो इस प्रकार का किसी एक्टिविटीज़ के अंदर अलाउ नहीं होती है। लेकिन हम बात करें कॉमर्शियल एस्टेब्लिशमेंट है, चाहे होटल्स के हों, रिसोर्ट है, मॉल है, स्मॉल स्केल मॉल नहीं, स्मॉल स्केल जो पोल्यूटिंग इंडस्ट्रीज हैं, इनको इस्टेब्लिश कर सकते हैं, but these are regulated under the government, concern government. Clear.
ये सारी बात की गई है कि गिर प्रोटेक्टेड एरिया के अंदर कौन कौन से एरिया आते हैं, तो गिर नेशनल पार्क है, गिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और मिटियाला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, और तीसरा है पानिया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, और ये गुजरात के सौराष्ट्र रीजन के अंदर साउथ में अवस्थित है। अगला सवाल आपके लिए, recently Indian Institute of Skills यानी भारतीय कौशल संस्थान की स्थापना किस राज्य में की गई है? हाल ही में क्या हुआ है, और honourable prime minister of India has inaugurated the Indian Indian Institute of Skills in the state of Maharashtra, particularly in Mumbai. Mumbai के अंदर इसकी स्थापना की गई है आईआईएस की। और ये कहाँ पर स्थित है? तो it is located in the campus of National Skill Training Institute N S I T N S T I, जो है चूना भट्टी मुंबई के अंदर। आपको इतना ध्यान रखना है, मुंबई के अंदर National Skill Training Institute N S T I के अंदर जो चूना भट्टी मुंबई में अवस्थित है, उसी में चार एकड़ के कैंपस में बनाया गया है Indian Institute of Skill I I S. अब इसका इसका ऑब्जेक्टिव क्या होगा? It will create the workforce well equipped with the specialized training in key sectors such as factory automation, digital manufacturing, mechatronics, artificial intelligence, data analytics और एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग, यानी इस प्रकार के विभिन्न क्षेत्रों के अंदर जो कि स्टेट ऑफ द आर्ट और कटिंग एज टेक्नोलॉजीज हैं, इसके अंदर हमारा वर्क फोर्स, लेबर फोर्स हम तैयार कर पाएँ और उनको इस क्षेत्र में ट्रेनिंग दी जाएगी in the Indian Institute of Skill which is located in located in the state of Maharashtra in Mumbai. अब ये क्या है, ये एक एमओयू हुआ है between the Ministry of Skill Development and Entrepreneurship यानी कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय जो कि भारत सरकार का है, और दूसरा है टाटा आईआईएस, एक टाटा ट्रस्ट के अधीन एक कंपनी है, मतलब टाटा ट्रस्ट और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के मध्य एक एमओयू हुआ है, तो पीपी मॉडल नहीं पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल के तहत इस संस्थान को बनाया जाएगा। इतनी काम की बात आपके लिए। अगला सवाल है International Day for Disaster Risk Reduction यानी आपदा जोखिम न्यूनीकरण हेतु अंतर्राष्ट्रीय दिवस हम कब मनाते हैं? ये मनाते हैं हम 15 अक्टूबर, 13 अक्टूबर, 26 नवंबर और 5 अक्टूबर। तो राइट आंसर जो होगा वो होगा इसका अक्टूबर 13। क्लियर। अभी क्यों मनाते हैं, इसका नाम से पता पड़ रहा है डिजास्टर रिस्क रिडक्शन यानी आपदाओं से किस प्रकार हम डील कर पाएँ, उनके बारे में कित, कितनी अवेयरनेस लेकर आएँ, कितना प्रिपेयर्ड रहें, चाहे वो सोशली हो, इंडिविजुअल इंडिविजुअल लेवल पे हो, सोशल लेवल पे हो या कंट्री और स्टेट लेवल पे हो। ठीक है, तो होता क्या है, यूएन जनरल असेंबली के द्वारा 1989 के अंदर International Day for Disaster Risk Reduction की शुरुआत होती है, जिसमें क्या हो, to promote a global culture for risk awareness यानी जो भी जोखिम आपदाएं होती हैं उनके बारे में लोगों को जागरूक करें, इस प्रकार की कंडीशन में आप किस प्रकार तैयार रहें। ठीक है, आप सभी जानते हैं बाढ़ आती है, सुनामी आता है, चक्रवात आते हैं, उस समय काफ़ी हमें प्रॉपर्टी और ह्यूमन का लॉस होता है, उसको दूर करने के लिए हमारे पास क्या हो, पहले अवेयरनेस हो, एक अर्ली अर्ली वार्निंग सिस्टम भी हो, साथ ही साथ हमारे पास कुछ।
प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शंस भी होने चाहिए हमारे पास या प्रिएम्प्टिव एक्शन हो, उसकी तैयारी के लिए यूएन जनरल असेंबली के द्वारा 1989 के अंदर इस दिन की शुरुआत की गई थी और तेरह अक्टूबर को इसके लिए डिज़ाइन इसको डेडिकेट किया गया है। इस साल की थीम क्या है? इस साल की थीम में हम बात करें तो ये हम दिन क्यों मनाते हैं? To raise awareness and promote a culture of disaster risk reduction and risk awareness around the world. बिल्कुल सही बात है, पूरे ग्लोबली हम देखा जाए सभी को हम चाहते हैं कि सब जागरूक हों, आपदाओं से किस प्रकार हम डील कर पाएँ, उसके लिए कितना प्रिपेयर्ड रहें, इसी की सारी बात की जाती है under the international day for disaster risk reduction. ये सारी बात कर ली इस बारे में। इस साल का थीम क्या है? Empowering the next generation for a resilient future, यानी लचीले भविष्य के लिए हमारी आने हमारी पीढ़ियां हैं, भावी पीढ़ियां हैं, उनको हम एम्पावर करें, इनको सशक्त बनाएं। अब ये कैसा होगा, ये कैसे कर पाएंगे? By imparting education concern with the risk और डिजास्टर मैनेजमेंट, यानी हम चाहते हैं कि डिजास्टर फ्री फ्यूचर रहे हमारा, आने वाली पीढ़ियों के लिए आपदा मुक्त हम भविष्य इंश्योर कर पाएँ। ये कैसे कर पाएगा? By disseminating the information about the disaster as well as the risk awareness as well as preparedness and the some other agendas. अब इसका इस साल का थीम क्या है, जो इस साल का थीम इसका फोकस किस पे है? It we have to empower children through education and equip them to protect themselves and become a agent of change in the society. मतलब क्या है, हम बच्चों को इतना शिक्षित करें किस प्रकार की आपदा आती है, किस प्रकार तैयार रहना है, ताकि वो खुद भी बचें और हमारे आसपास के लोकेलिटी में लोगों को बचाएं, समाज को भी और अपनी फैमिली को इंश्योर, सेफ्टी उनकी इंश्योर कर पाएँ। ये सारा इसका एजेंडा है। अगला सवाल है one forty ninth assembly of inter parliamentary union IPU का एक सौ उनचासवां सभा किस देश के अंदर आयोजित की जा रही है? तो the one forty ninth assembly of international inter parliamentary union is being conducted in which of the following country? तो अब चार ऑप्शन आपके सामने, फ्रांस, मिस्र, पुर्तगाल और स्विट्जरलैंड। तो राइट आंसर होगा स्विट्जरलैंड। इसका सिटी है जेनेवा। इसके अंदर जो है भारत की ओर से एक डेलीगेशन गया है under the Lok Sabha speaker Om Birla ji. Clear, आप देख सकते हैं कि जेनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर एक सौ उनचासवां अंतर संसदीय समूह की मीटिंग हो रही है तेरह से सत्रह अक्टूबर तक। आज पंद्रह अक्टूबर है, दो दिन और होने वाला है। और इसका थीम है, जो इस, इस, इस मीटिंग का थीम है, उस पर हमारे लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला जी अपना एक स्पीच भी डिलीवर करेंगे। तो लोकसभा स्पीकर हैं वो लीड कर रहे हैं हमारे डेलीगेशन को। और इसमें कौन कौन से मेंबर हैं, मेंबर हम की बात करें, राज्यसभा के डेप्यूटी चेयरमैन हरिवंश सिंह जी, हरिवंश नारायण सिंह जी, वो इसके मेंबर हैं। लोकसभा के सेक्रेटरी जनरल यानी वो हैं उत्पल कुमार सिंह जी, और पीसी मोदी हैं राज्यसभा के सेक्रेटरी जनरल, वो इसमें भाग ले रहे हैं। और अलग अलग मंत्री भी इसके अंदर डेलीगेशन के तौर पे गए हैं to the Geneva and Switzerland. क्या करेंगे इसके अंदर, जो भी अलग अलग लोकतांत्रिक देश हमारे अलग अलग पार्लियामेंट्स हैं, वो अपने अपने इनोवेटिव आइडियाज़ को शेयर करेंगे, जो चुनौतियाँ आती है उन्हें किस प्रकार डील करें, अपने जो बेस्ट एक्सपीरियंस और प्रैक्टिसेस हैं उनको भी शेयर करने वाले हैं इस प्लेटफॉर्म पर।
राइट। ये बात की गई है। अब थीम की बात करें, इस, इस साल की थीम है harnessing science technology and innovation for a more peaceful and sustainable future, यानी एक बेहतर, शांत और सतत भविष्य के लिए किस प्रकार हम विज्ञान का, तकनीक का और नवाचार का प्रयोग कर पाएँ, ये इस साल की थीम। और इसी पर हमारे लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला जी अपना स्पीच डिलीवर करने वाले हैं। अगर हम बात करें आईपीयू की, इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन, इसकी स्थापना कब होती है? It was establish in the year nineteen sorry eighteen eighty nine. और इस वर्तमान के अंदर इसमें कितने देश हैं? 180 देश हैं, जिसमें चीन भी हैं और कुल 15 एसोसिएट यानी सहयोगी सदस्य हैं। There are 180 member countries as well as the 15 associate member including China. Clear. और आईपीयू का स्लोगन क्या है? बहुत अच्छा स्लोगन है इसका, फॉर डेमोक्रेसी फॉर एवरीवन, लोकतंत्र के लिए सभी के लिए। मतलब जो हमारे पार्लियामेंट्स है अलग अलग कंट्री ग्लोबली, वो एक ऐसा इकोसिस्टम, एक ऐसा एनवायरनमेंट डेवलप करें जिसको कि सभी के लिए हेल्पफुल रहे और इवन जो डेमोक्रेसी उसके लिए भी थोड़ा असर्टिव और प्रमोटिव रहे। अगला सवाल आपके लिए, which country has introduced a long term residency programme the blue residency for environmental advocates, यानी किस देश ने हाल ही में पर्यावरणीय अधिवक्ताओं के लिए एक दीर्घकालिक निवास कार्यक्रम जिसका नाम है ब्लू रेजिडेंसी, इसको शुरू किया है। एक अच्छा सवाल आपके लिए, थोड़ा है पुराना न्यूज़ में, मई जून की न्यूज़ का है, बट ये काफ़ी अच्छा सवाल आपके लिए। आपको बताना है कि ऐसे लोग जो कि एनवायरमेंटल क्षेत्र के अंदर अच्छा काम करते हैं, उसे एडवोकेट करते हैं, मतलब चाहे वो एनवायरमेंटलिस्ट हो, कोई व्यक्ति हो, कोई संस्था हो, उनके क्या होगा, उनको 10 साल के लिए उस कंट्री में रहने के लिए परमिशन दी जाएगी। अब आपको बताना है कौन सा कंट्री जिसने एक इनोवेटिव आइडिया अडॉप्ट किया है। तो इसका राइट आंसर है option B which is United Arab of Emirates यानी यूएई। अब इसमें क्या होगा, पर्यावरण के संरक्षण के लिए, एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन के लिए किसी व्यक्ति के द्वारा अगर एक्सेप्शनल कंट्रीब्यूशन किया गया, यानी एक बेहतर प्रयास किए गए हैं और एफर्ट किए गए हैं, तो उनको ऑनर करने के लिए यूएई के द्वारा 10 साल का एक रेजिडेंशियल वीज़ा दिया जाएगा, जिसे बोल जिसे बोला गया है ब्लू रेजिडेंसी। क्लियर। कुछ दिन पहले हमने एक लोन पढ़ा था जिसका नाम था ब्लू लोन्स। ब्लू लोन्स ये क्या था? ये था कि जो हमारी मरीन इकोसिस्टम है, मरीन इकोनॉमी है, उसको बूस्ट करने के लिए हम किस प्रकार से ग्रीन या एक बिना एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचाएं, किस प्रकार से हमारी ग्रीन या ब्लू इकोनॉमी को हम प्रमोट कर पाएँ, उसके लिए जो फाइनेंशियल लोन मिलता है उसको कहा गया ब्लू लोन्स। किसने दिया था? तो ये आप ध्यान रखिएगा, एक इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन है, आईएफसी वर्ल्ड बैंक की एक प्राइवेट आर्म है, उसको दिया, उसने दिया है एक्सिस बैंक जो कि भारत का बैंक है, राइट। अब इसका काम क्या होगा कि यूएई के अंदर भी और यूएई के बाहर जो भी सस्टेनेबल एफर्ट हो सकते हैं एनवायरनमेंट एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन के लिए, वो इसमें किए जाएंगे।
ऐसा क्यों किया यूएई ने? तो देखिए जिस प्रकार से आप सभी जानते हैं 2023 था इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स, यानी मोटे अनाज का वर्ष था 2023। इसी प्रकार से यूएई ने किया है डिक्लेयर 2023 को, 2023 को किया है इन्होंने ईयर ऑफ सस्टेनेबिलिटी। 2023 जो इसका जो वर्ष है इसको यूएई ने डेजिग्नेट किया है as the year of sustainability, और इसी को अलाइन करते हुए 10 साल का एक ब्लू रेजिडेंसी प्रोग्राम यूएई के यूएई के द्वारा लॉन्च किया गया फॉर दी एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन। हम कुछ न्यूज़ की बात करते हैं। पहली आती इफ्को के बारे में, Indian farmers fertiliser cooperative IFFCO है, इसके चेयरमैन कौन है? तो वर्तमान में दिलीप संगनानी जी, संगानी जी हैं। कौन है? दिलीप संगानी वर्तमान में इफ्को के चेयरमैन है, इस इनका नाम है, याद रखिएगा। एक न्यूज़ आती है अटल बीमित व्यक्ति कल्याण योजना ABVKY। हम क्यों पढ़ रहे हैं? देखिए रिसेंटली क्या हुआ, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा 10 नए ESIC employees state insurance corporation hospital हैं, कॉलेजेस हैं, इनकी इस्टेब्लिशमेंट की अप्रूवल मिली है कि मतलब भारत सरकार जो अलग अलग राज्यों के अंदर 10 ESIC को मेडिकल कॉलेज की स्थापना करेगा for increasing our medical professionals country. तो क्या है ये हम बात करें, एक प्रकार की ये अटल बीमित व्यक्ति कल्याण योजना ये क्या है, एक वेलफेयर स्कीम है for the employees covered under the ESI act, यानी एम्प्लॉयज स्टेट इंश्योरेंस एक्ट 1948 का है। इसके तहत जो भी हमारे कर्मचारी हैं अगर वो किसी कंपनी में काम कर रहे हैं और कंपनी छोड़कर किसी और कंपनी में जाना चाहते हैं तो बिटवीन द टाइम पीरियड उनको क्या मिले, एक रिम्यूनरेटिव प्राइस मिले। उसी के लिए इनको ये स्कीम लॉन्च की गई थी इन द ईयर 2000 आई थिंक 18 के अंदर हुआ है ये। इसमें मिलता है cash compensate cash compensation cash compensation up to the 90 days of their work in once in a life time. यानी मान लीजिए पहले हम बात करें ईएसआई की, employees state insurance corporation. ESIC क्या करता है, ऐसी संस्था जिसमें कि 10 या 10 से अधिक व्यक्ति काम कर रहे हैं उस पर ही ईएसआई के रूल्स फॉलो होंगे। और उस क्या होगा, अगर ऐसा व्यक्ति अपनी एक कंपनी को छोड़कर दूसरी कंपनी में अपनी जॉब स्विच करना चाहता है तो बिटवीन द टाइम पीरियड 90 दिन के ग्रेस पीरियड के लिए क्या होगा, उनको मिलेगा एक cash compensation by the government. ठीक है, इतनी सारी बात इसकी है इस योजना के बारे में। और इसे कौन इम्प्लीमेंट कर रहा है, इसे इम्प्लीमेंट कर रहा है ministry of labour and employment, श्रम एवं रोजगार मंत्रालय के द्वारा। कब से लॉन्च हुई है? 1 जुलाई 2018 को। अब न्यूज़ हम इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि इसकी डेडलाइन बढ़ाई कर दी गई है रिसेंटली 30 जून 2026 तक। पहले दो साल के लिए थी, फिर दो साल बढ़ाई गई थी, फिर अब बढ़ा दी है, फिर दोबारा दो साल के लिए बढ़ाकर 30 जून तक इसकी डेडलाइन इंक्रीज हमने कर दी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। ठीक है, ये सारी बात है इसकी। अगला अगली न्यूज़ आती है कि सरकार ने डिसाइड किया है that government will establish ten new ESIC medical colleges in different states. अभी किसने अनाउंसमेंट किया है? तो ये अनाउंस किया गया है minister of labour employment and youth affairs Mansukh Mandaviya ji हैं, इनके द्वारा घोषणा की गई है कि भारत के अंदर ईएसआई।
मेडिकल कॉलेज की स्थापना की जाएगी अलग लोकेशन पे। जो आप, अगर आप किसी स्टेट से बिलोंग करते हैं, आप अपनी स्टेट के लोकेशन ध्यान रखिए। जैसे मान लीजिए कोई असम से तो ध्यान रखिए गुवाहाटी बेलटोला के अंदर होगा, कोई पंजाब से तो उसे पता होना चाहिए लुधियाना के अंदर बन रहा है, राजस्थान से तो पता, राजस्थान से उसे पता होना चाहिए जयपुर के अंदर बन रहा है मेडिकल कॉलेज। अब ये क्यों किया गया है? क्योंकि हाल ही में इस साल का जो 15 अगस्त का स्पीच था उसमें प्रधानमंत्री जी के द्वारा एक अनाउंसमेंट की गई थी that we want to increase our medical seats by 75,000 in next 5 year. अगले 5 साल में मेडिकल कॉलेज के लिए 75,000 नई सीट्स बनाई जाएगी, क्रिएट की जाएगी। इसी के ध्यान में रखते, इसी को अलाइन करते हुए ये अनाउंसमेंट किया गया है। अगला हम बात करें इस बॉडी की जिसका नाम है सार्क। हम क्यों पढ़ रहे हैं? हमने पढ़ा था कुछ समय पहले सार्क करेंसी स्वैप फ्रेमवर्क जो 2012 के अंदर अडॉप्ट किया गया था। तो हमारे लिए काम की बात है, सार्क के बारे में पता होना चाहिए। इस स्थापना कब होती है? 8 दिसंबर 1985 को। कब होती है? एट ऑफ दिसंबर 1985 को स्थापना होती है। कुल 8 देश है इसमें। अगर हम बात करें तो ये सभी कौन से देश हैं? इंडियन सब कॉन्टिनेंट के देश हैं और साथ में मालदीव भी हैं। तो अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका और मालदीव, ये कुल 8 देश हैं जिसके मेंबर कंट्रीज हैं। सचिवालय कहाँ पर इसका? इसका है नेपाल के काठमांडू में, ये आपको पता होना चाहिए। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? दो तीन ऑब्जेक्टिव है। पहला तो इस रीजन में साउथ एशिया क्षेत्र के जो लोग हैं उनका कल्याण और वेलफेयर कर पाएँ। सेकंड है उन्हें क्वालिटी ऑफ लाइफ को दे पाएँ, यानी उनके जो एक जीवन जीने का स्तर है उसको हम बढ़ा पाएँ। तीसरा है इकोनॉमिक ग्रोथ, यानी आर्थिक वृद्धि हम इस क्षेत्र की इंश्योर कर पाएँ। और इसी को फुलफिल करने के लिए 2012 के अंदर सार्क करेंसी स्वैप फ्रेमवर्क भी अडॉप्ट किया गया था और उसी को हाल में रिवाइज करते हुए भारत सरकार ने उसमें डॉलर और यूरो के साथ साथ इंडियन रूपी को भी इंक्लूड किया है। और उसी को यूज उसी और उसी के चलते हमने 400 मिलियन का एक यूएस डॉलर पैक्ट साइन किया विद दी मालदीव्स। अच्छा, एक अपॉइंटमेंट की न्यूज़ आ रही है आज, उसमें है कि नेवी के लिए हमारी होती है एक अपॉइंटमेंट हुई है आज, इनका नाम है कविता सहाय। कविता सहाय ये कौन है? तो देखिए इन्हें अपॉइंट किया गया है as the director general of medical services, DG medical services of DG medical services, यह है नेवी की। जिस प्रकार से आर्मी में और एयरफोर्स में और नेवी के अंदर अलग अलग जो हमारे मेडिकल सर्विसेज होती हैं उसकी डीजी बनी है कविता सहाय बनाए गए। ये हमारी वाइस एडमिरल है और इनसे पहले दो अपॉइंटमेंट और हुई थी, इनके बारे में पढ़ चुके हैं। एक थी हमारी आरती सरीन, आरती सरीन ये थी हमारी DG of DG medical service.
DG medical services of armed forces, यानी भारत की जो तीनों सेनाएं, आर्मी, नेवी और एयरफोर्स, उन तीनों को मिलाकर के जो कंबाइन हम बात करें उसकी मेडिकल सेवाएं होती है, उस सेवाओं के अंदर अपॉइंट किया गया है आरती सरीन जी को as the DG of medical services for the armed forces. इसमें तीनों सेनाएं शामिल हो गई हैं। नेवी के लिए हमने बात कर ली है कि हाल ही में कविता साय जी को अपॉइंट किया गया है, और जो आर्मी की ब्रांच, आर्मी की हम बात करें तो उसके लिए अपॉइंट किया गया है साधना सक्सेना नायर जी को। इनकी अपॉइंटमेंट तो पहले पहले की जा चुकी है, बट हमें पता होना चाहिए DG medical services of army, right. ये तीन नाम पता होना चाहिए आपको, ये आपको उसे पूछने की संभावना बन जाती है। चलिए आज का लेक्चर हमारा यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक अपने एंड पर जो आपको क्वेश्चन दिए गए हैं उनको आंसर ढूंढने का प्रयास कीजिएगा, और हमारा लेक्चर अच्छा लगता है तो प्लीज़ लेक्चर को लाइक भी करें, कमेंट में अपने सुझाव लिखें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thank you so much for joining with us.